हेलो नमस्कार, मैं डॉक्टर अनमोल पटेल, डर्मेटोलॉजिस्ट एवं हेयर ट्रांसप्लांट सर्जन Aura Clinic Raigarh, Chhattisgarh. चलिए शुरू करते हैं। इस टॉपिक में मैं आपको बताने वाला हूँ कीटोकोनाजोल जो शैम्पू होते हैं उसके यूज़ के तरीके, उसे क्या इफ़ेक्ट होते हैं, क्या साइड इफ़ेक्ट होते हैं और किस बीमारी में, किस पर्पज़ में कैसे उसको यूज़ किया जा सकता है। और टॉपिक को सुनने से पहले मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब, रेड बटन का जो सब्सक्राइब बटन होता है उसको सब्सक्राइब ज़रूर करें, ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और उसके बाद जो बेल नोटिफिकेशन आता है उसको प्रेस करके रखें, ऑन करके रखें, जिससे कि कुछ न कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियोस ज़रूर रहेंगी जो आप तक सही टाइम पे सही पहुँचे और आपको उसका लाभ मिल सकता है। चलिए देखिए शुरू करते हैं। कीटोकोनाजोल शैम्पू, इसके बारे में हो सकता है बहुत सारे लोग जानते होंगे। कीटोकोनाजोल जो शैम्पू होता है अधिकतर ये क्या होता है, एंटी डेंड्रफ शैम्पू के रूप में फेमस है, लेकिन डेंड्रफ को ठीक करने के अलावा भी बहुत सारी चीज़ों में काम आता है। इसके बारे में देखिए कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन और साइड इफ़ेक्ट्स यूज़ के तरीके मैं बता दूंगा। कीटोकोनाजोल शैम्पू वैसे तो ओटीसी मतलब मेडिकल स्टोर्स में, आजकल किराना स्टोर्स में भी या अदर फैंसी स्टोर्स में भी मिलने शुरू हो गए हैं। इसका यूज़ अधिकतर जिनको डेंड्रफ हो गया है, किसी भी प्रकार का डेंड्रफ हो, चाहे ड्राई, चिपचिपा, ग्रीजी, कोई भी प्रकार का डेंड्रफ हो, उसको ठीक करने में यूज़ होता है। लेकिन कीटोकोनाजोल जो डेंड्रफ शैम्पू होता है, ये अन्य बीमारियों को भी ठीक करने में इसका यूज़ होता है। जैसे स्काल्प में अगर सोरियासिस हो गया है, एक लोकल अलग भाषा में जो बोलते हैं छोयला, छो बोलते हैं, मतलब पिट्रेसिस वर्सिकलर बीमारी को भी ठीक करता है। बालों में जो चिपचिपा एक्सेस ऑयल, डर्ट, डस्ट ये जमा हो गया है उसको भी साफ़ करने में हेल्प मिलता है। सोरियासिस, सीबोसोरियासिस के साथ ही साथ में अगर हेयर फॉल हो रहा है, हेयर फॉल की कंडीशन में भी इसको यूज़ किया जा सकता है। कई बार क्या होता है कि हेयर ग्रोथ नहीं आ रहा है तो हेयर ग्रोथ कराने के लिए भी कीटोकोनाजोल शैम्पू का यूज़ होता है। यूज़ कैसे करना चाहिए, देखिए यूज़ करने का मैं आपको तरीका बता दे रहा हूँ। कीटोकोनाजोल शैम्पू बहुत सारे कंपोजिशन में भी मिलता है। Ketoconazole plain, ketoconazole zinc pyrethrin के साथ में, कीटोकोनाजोल सैलिसिलिक के साथ में, कीटोकोनाजोल कोलतार के साथ में और कीटोकोनाजोल पिरोक्टिन ओलामाइन के साथ में भी अवेलेबल होता है। कीटोकोनाजोल जिंक पैरेथ्रिन बहुत कॉमन है। इस शैम्पू का इस्तेमाल अधिकतर अगर आपको ज़्यादा डेंड्रफ है तो इसका इस्तेमाल हर अल्टरनेट डे में, मतलब हर एक दिन छोड़ छोड़ के बालों में लगा के रखना चाहिए। अच्छे से मसाजिंग करके झाग करना चाहिए और उस झाग को फिंगर टिप से थोड़ा थोड़ा मसाज करते रहें और पाँच मिनट के बाद में नॉर्मल पानी, ना तो ज़्यादा ठंडा होना चाहिए और ना ही ज़्यादा गर्म होना चाहिए, इस प्रकार से आप बालों को अच्छे से धो सकते हैं। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि आपको डेंड्रफ बनने की टेंडेंसी होती है, स्काल्प ऑयली होता है, बहुत ज़्यादा डेंड्रफ नहीं है, तो आपको एज ए मेंटेनेंस के जैसे हफ्ते में और दस दिन में एक बार एंटी डेंड्रफ शैम्पू का इस्तेमाल आप कर सकते हैं।
कई बार ऐसे कंडीशंस होते हैं जिसमें कि जिनको सोरियासिस है, सीबोसोरियासिस है या इची स्काल्प है, माने खुजलियाँ होती रहती हैं, तो ऐसे पर्सन को मैं रिकमेंड करता हूँ कि कई बार उनको हर अल्टरनेट डे में या कभी-कभी जब बहुत ज़्यादा एक्सेस हो जाता है तो रोज़ लगातार हफ्ते भर यूज़ करना चाहिए, फिर अल्टरनेट डे, फिर हर दो दो दिन बाद उसको यूज़ करते रहना चाहिए। कभी-कभी ये कीटोकोनाजोल नॉर्मल जो शैम्पू ना काम करे, अगर पपड़ी ज़्यादा जमी हुई हो तो आपको कीटोकोनाजोल कोलतार के जो कॉम्बिनेशन होती हैं इन शैम्पू का इस्तेमाल करना चाहिए। इन शैम्पू के इस्तेमाल करने से आपको जो स्केली, फ्लेक्स, ड्राई जो रहेगा वो जल्दी निकल जाएगा। लेकिन याद रखें, अगर आप कीटोकोनाजोल शैम्पू कितनी वेराइटीज़ होती हैं, गलत शैम्पू का चुनाव करेंगे तो हो सकता है आपका स्काल्प ठीक ना होने की जगह उल्टा डैमेज भी हो सकता है, हेयर फॉल बढ़ सकता है। क्या कीटोकोनाजोल इतने सारे जो शैम्पू हैं, जैसे एक कॉम्बिनेशन होता है कीटोकोनाजोल पिरोक्टिन वाला शैम्पू होता है, ये भी एक अच्छा माइल्ड होता है, डेंड्रफ को ख़त्म करने के साथ ही साथ में ये पिट्रेसिस वर्सिकुलर को भी ठीक करता है। जब कीटोकोनाजोल शैम्पू का इस्तेमाल और अदर चीज़ों में भी यूज़ किया जा सकता है, जैसे अगर आपको फंगल इन्फेक्शन हो गया है तो नहाते नहाने के समय में फंगल इन्फेक्शन वाले पार्ट में कीटोकोनाजोल शैम्पू को इस्तेमाल अपने फंगस के पैचेस में लगा के अच्छे से झाग करके पाँच से छः मिनट आप रख सकते हैं और उसके बाद में नहा सकते हैं। बच्चों में क्रेडल कैप होता है, उसमें भी इसका इस्तेमाल, एक तरह का डेंड्रफ ही जैसे उसमें भी यूज़ होता है। बहुत सारी जो महिलाएँ होती हैं जिनके पैरों में कैंडिडा हो जाता है, पैर के नाखून सड़ जाते हैं, उन जगहों को साफ़ करने के लिए भी कीटोकोनाजोल शैम्पू का इस्तेमाल होता है। अगर ये आपको टॉपिक अच्छा लग रहा है, इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लग रहा है, तो इन चीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं, जिससे कि इनसे रिलेटेड और अदर इन्फॉर्मेशन मैं समय समय पर लाते रहूँगा। ये तो हो गई यूज़ की बातें, लेकिन क्या कीटोकोनाजोल शैम्पू से क्या आपको कोई साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं? जी हाँ, अगर कोई भी मेडिसिन है तो मेडिसिन से किसी न किसी प्रकार का साइड इफ़ेक्ट आपको हो सकता है। इन साइड इफ़ेक्ट्स को आप खुद ध्यान दीजिए, कहाँ कहाँ साइड इफ़ेक्ट। देखिए, इसको आप बालों में यूज़ करते हैं, स्किन में यूज़ करते हैं, नाखून में यूज़ करते हैं, तो आप तीनों जगहों में कुछ ना कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। जैसे क्या हो सकते हैं, अगर आपके बाल ड्राई हो सकते हैं, उसका टेक्सचर बदल सकता है, डिस्कलरेशन हो सकता है, तो आप ध्यान रखें कीटोकोनाजोल शैम्पू आपको पता चल गया तो लंबे समय तक यूज़ कर रहे हैं, ऐसा गलती ना करें। जब तक ज़रूरत है उतना ही इस्तेमाल इसका करें। कई बार इसके गलत इस्तेमाल से हेयर फॉल की शिकायत आपको बढ़ सकता है, मतलब हेयर फॉल ज़्यादा भी हो सकता है। माथे में छोटे-छोटे पिंपल के जैसे दाने, एक्ने फॉर्म इरप्शन, पिंपल जैसे दाने हो सकते हैं, कान के आसपास खुजली हो सकती है। कभी-कभी तो ये किसी-किसी को एलर्जिक रिएक्शन सीवियरिटी ज़्यादा बढ़ा देती है और बहुत ज़्यादा रिएक्शन भी हो सकता है। कई बार ऐसा नोटिस किया गया है कि ऐसे पेशेंट जिनको कोई कि अदर कोई क्लोट्रिमाजोल क्रीम, माइकोनाजोल क्रीम, उन क्रीम से एलर्जी है, ऐसे लोगों को भी कीटोकोनाजोल वाली लोशन, शैम्पू या क्रीम से एलर्जी हो सकता है, क्योंकि ये एक एंटी फंगल सेम ग्रुप का होता है तो उससे ऐसा हो सकता है। कभी-कभी आँखों में जाएगा तो जलन, इरिटेशन हो सकता है, स्किन बर्निंग हो सकता है। तो अपने डॉक्टर्स को जल्दी से जल्दी आप ज़रूर दिखाएं ताकि आपको इससे ज़्यादा कोई नुकसान ना हो। नाखूनों में भी डैमेज ये करा सकता है, इसलिए अधिकतर मेडिसिनों को चुनाव करने से पहले, उसका इस्तेमाल करने से पहले आप अपने डॉक्टर्स को ज़रूर पूछें कि यह आपके स्किन में, आपके स्काल्प में कितने दिन, कैसे और किस तरह का यूज़ होना चाहिए। आशा करता हूँ ये वीडियोस आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक करके आप ज़रूर जाएं और कमेंट करके बताएं कि अगला आपको टॉपिक किस चीज़ में सुनने के लिए इंटरेस्ट है। धन्यवाद।